दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहां क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस नोटिफिकेशन बेल को भी दबाना ना भूलें जिससे के आप हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन पा सकें अगर आप एडवेंचर और ट्रेकिंग के शौकीन है तो उत्राखंड में स्थित रूपकुन जील आपके लिए एक बहतरीन जगे है यह जील हमाले के गलेशियर्स के गर्मियों में पिगलने से उत्राखंड के पहाडियों में बनने वाली चोटी सी जील है यह जील 5,029 मीटर की उँचाई पर स्थित है जिसके चारों और उँचे उँचे बरफ के गलेशियर्स है यहां तक पहुँचने का रास्ता बेहत दुरगम है इसलिए यह जगा एडवेंचर ट्रेकिंग करने वाले लोगों की पसंदीदा जगे है यह जील यहां पर मिलने वाले नरकंकालों के कारण काफी चर्चे में है यहां पर गर्मियों में बरफ बिगलने के साथ ही कहीं पर भी नरकंकाल दिखाई देना आम बात है यहां तक के जील के अंदर देखने पर तलहटी में भी नरकंकाल पड़े दिखाई देते हैं यहां पर सबसे पहला नरकंकाल साल 1942 में एक रेंजर एच के मधवाल द्वारा खोजा गया था तब से लेकर आज तक यहां पर सैंक्रों नरकंकाल मिल चुके हैं यहां पर नेशनल जोग्राफिक टीम ड्वारा भी एक अभियान चलाया गया था जिसमें उन्हें 30 से ज्यादा नरकंकाल मिले थे यहां पर इतने सारे नरकंकाल कैसे आए इसके बारे में तीन अलग-अलग कहानिया प्रचलित है 1942 में हुए एक रिसर्च से यहां मिलने वाली हट्डियों के रहसे पर थोड़ी रोशनी डाली जा सकती है रिसर्च के अनुसार ट्रेकर्स का एक ग्रुप यहां बरफ गिरने के कारण फस गया था जिसमें सभी की दर्दनाक मौत हो गई हट्डियों के एकसरे और बाकी टेस्ट से पाया गया कि हट्डियों में दरारें पड़ी हुई थी जिससे पता चलता है कि गिरने वाले ओलों का साइस कम से कम क्रिकेट के बॉल जितना रहा होगा महां कम से कम 35 किलोमेटर तक कोई काम नहीं था और सिर चुपाने की भी कोई जगे नहीं थी आंकडों के आधार पर माना जा सकता है कि ये घटना 850 ईसवी के आसपास की रही होगी एक और किवदंती के मताबिक तिबबत में 1841 में हुए युद के दोरान सेनिकों का एक समूग इस मुश्किल रास्ते से गुजर रहा था लेकिन वो रास्ता भटक गए और कहीं खो गए और बाद में कभी नहीं मिले हाला कि ये एक फिल्मी कहानी जैसा लगता है पर यहां पर मिलने वाली हड़ियों के बारे में ये कहानी भी खुब मशहूर है अगर स्थानिय लोगों की माने तो उनके अनुसार जस्धावल नाम का एक राजा नंदा देवी की तेर्थ यात्रा पर निकला उसको संतान की प्राप्ती होने वाली थी इसलिए वो देवी के दर्शन करना चाहता था स्थानिय पंडितों ने राजा को इतने विशाल समारों के साथ देवी दर्शन जाने को मना कर दिया लेकिन जैसा की तै था इस तरह के जोर शोर और दिखावे बाले समारों से देवी नारास हो गई और सब को मौत के घाट उतार दिया राजा उसकी रानी और आने वाली संतान को सभी के साथ खत्म कर दिया गया मिले अवशेशों में कुछ चूडियां और कई गहने भी पाए गए जिन से पता चलता है कि इस समूव में महिलाएं भी मौजूद थी अगर आप सूपर नैचरल और देवी देवताओं में विश्वास करते हैं तो इस कहानी को सच मान सकते हैं आप अपने साथ किसी स्थानी व्यक्टी को ले जा सकते हैं और रात के समय ये कहानी उससे सुन सकते हैं और आपके रॉंग्टे जरूर खड़े हो जाएंगे इस रहसे में जील पर जाने के लिए लोहा जंग से रास्ता शुरू होता है जो कि करना प्रयाग से 85 किलोमीटर की दूरी पर है काट कोदाम स्टेशन से लोहा जंग के लिए आप टैक्सी ले सकते हैं अगर आप रिशी केस से आ रहे हैं तो वहां से करना प्रयाग तक बस ले सकते हैं करना प्रयाग से 4-5 घंटे में आप लोहा जंग पहुँच जाएंगे रूपकुंचील की तरफ पढ़ने के लिए लौट करजन ट्रेल को पकड़ें नील गंगा नदी के पुराने पुल को पार करके करीब 3 घंटे तक जंगली पेड़ों के बीच आपको ट्रेकिंग करनी होगी आप जल्द ही एक वाटर फॉल के पास आ जाएंगे आगे चलते जाएंगे तो राउन बगात पहुँचकर आपको डिडिना की चड़ाई करनी होगी पास के गाउं को फॉलो करते रहें और दो घंटे में आप एक आसान जगे पहुँच जाएंगे जहां पर आप आराम कर सकते हैं अब आपकी अगली यात्रा डिडिना से बेदनी बुग्याल की होगी अली की तरफ से जाने वाला रास्ता छोटा है मगर थोड़ी खड़ी चड़ाई वाला है यहां से बुग्याल पहुँचने में आपको करीब तीन घंटे लगेंगे एक दूसरा रास्ता तोपलानी की तरफ से भी जाता है पर वे काफी लंबा है यहां आप एक रात गुजार सकते हैं और अगली सुबा सनो को फालो करते हुए चल पड़े जल्दी निकलने से आप भगवा बासा जल्दी पहुँच जाएंगे जहां पर आप थोड़ा आराम कर सकते हैं लोटानी से कालू विनाएक की तरफ चार घंटी की चड़ाई के बाद आप गणेश मंदर पहुँच जाएंगे जहां पर आपके पास यहां रुखने का आप्शन भी है या तो आप भगवा बासा में ठहर जाएं या हुनिया थल पर कैम्प लगा ले यहां रातें काफी ठंडी होती हैं सुबा पांच बजे आप रूपकुन जहील के अंतिम पड़ाव की और निकल पढ़ें बर्फ बिगलने से पहले आप चलना शुरू हो जाएं बर्फ काटने के लिए साथ में आप कुलहाडी भी लेते जाएं जहील का पहला नजारा आपको जरूर खुश कर देगा यह एक नीले रंग का बर्फीले शीशे जैसा दिखता है लेकिन बर्फ जमी होने पर भी इस पर चलने की गल्दी मत करें अगर आपको यहां मिलने वाली हट्टियों की कहानियों से डर नहीं लगता है तो आप यहां जब तक चाहें कैम्प लगा कर आनन्द ले सकते हैं दोस्तों आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं जहां पर आप मुझे परसनली मैसिज भी कर सकते हैं साथ ही साथ आप हमारी वेबसाइट misteriousnightsindia.blogspot.com पर विजिट भी कर सकते हैं आप अपने विचार हमें कॉमेंट्स के माधियम से जरूर बताएं अगर आपको यह वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक और शेर जरूर करें हम जल्द ही आपसे अगली वीडियो में मुलाकात करेंगे तब तक के लिए इजासत दीजिए